बना देंगे हम इसको यहां प्लाइट रोड पे लगवा देंगे हर जगह पेंड लगवाएंगे स्मार्ट सिटी बना देंगे यहां पे और जो पेंड अंदर था वो गाइब हो गया अरे नार पोलीसी जिस दिन प्लांट चालू मने काम लग जाता है उसी दिन उसका गठन हो सान्सद महुदं विधायक और कई बड़े बड़े लोग और अधिकारी तक अपने लोगों को या हमारे नेता और जनद प्रतिनीधी के विसेश को दे दिया जा जता है ढ़्ब्सकार अगर अधैर गया तो मात्र समझ लिजिए कि 5,000 गामे मात्र 200, 2.5 लोग काम कर रहा है बहुत कम संख्या है लोकल लोग को वैसे भगा दिया जाता है क्योंकि वो अपनी तन्खा की मांग करेंगे और बाहर से यह मजदूर लाते हैं तो मात्र दोसौ और तीन सो रुपए में तो दोतीन सो रुपए में बस और उनको भी चारचर महीना तक सेलरी लोग रोक दिया जाता है नमस्ते प्रणाम मैं राज सेंग आज मैं चौसा थर्मल पावर बक्षर के बक्षर में इस थे चौसा थर्मल पावर में उपस्थित हूँ जहां भारत का सबसे बड़ा दूसरा थर्मल पावर का अस्टेशन आयोजित किया गया है मैं आपको दिखाने का प्रियास करूँगा कि आये आपको दिखाता हूँ जो यहाँ पे जिस तरीके का थर्मल पावर बना हुआ है लोकल लोगों को काम नहीं दिया जा रहा है ऐसा लोकल लोगों का मानना है बाहरी लोगों को काम दिया जा रहा है क्यों बाहरी लोगों को का को भीठाय है अस्ठापित किया है वैसी कंपनी वैसा वैसे लोग यहां पर शुत हैल भीचेस माय हो के लोगों से बात करने का प्रयास करूँगा और आपको बताने का प्रयास करूँगा कि क्या की तरीके से लोकल लोगों को यहां से ठगी किया जा रहा है कैसे लोकल लोगों को काम मिला है कि नहीं मिला है एक लोगों को नहीं मिला है मुझकी से एक परसेंट एक परसेंट मतलब लेकिन जब कंपनी अस्थापित की जा रही थी जब खेत बेचा जा रहा था आप लोगों का तो क्या वादा किया बहुत हं जभना दिए गया एक भी वादा साहीं नहीं हुआ और नहीं तो जफिद ह hm लाइन के लिए और पाइप लाइन के लिए पर बना देंगे हम इसको यहां प्लाइट रोड पे लगवादेंगे और जगहाएंगे स्माइट सिटी बना देंगे यहाँ पे जो पेन अंदर था वो गाइब हो गया अब आपको बता दे कि सरकारी आकड़ा के अनुसार कागजू में यह बताया गया है कि जब यह कमपनी बने गी उससे पहले यहाँ पे ग्रीन ग्रीन एरिया कर दिखाएगा और ऐसा उसके नक्से में भी दिखाया गया है कि तोटल अभी कमपनी बने बने नहीं उससे पहले ग्रीन एरिया बनाना चाहे और इसके बाद कमपनी अस्थापित करनी है आज तक एक पेंड नहीं लगा है पचास सो पेंड कबर गए इसमें का और अब को बता दे कि सरकार के तहप डीम और इस डीम के तहप जो सरकार जो प और मिलता है तो कितना परसेंट लोगों को काम मिलता है आप सोच सकते हैं कि गरीम मजदूर किस तरीके से अपना जीवन यापन करते होंगे बाहर आई हुए हैं साहप अपने घर पे नहीं है कि किसी तरीके से रोजी रोटी का जुगार करते हैं बाहर आ करके और अपने घर ह ね हमारे बच्चे जो आ रहे थे अब हो और भी आपको बता दूव कैम्रा बाते हुई है तो वहां पर है कि अगर काम मिलता भी है अगर इसमें काम मिलता भी है कमपनी के अंदर तो केवल मजदूरी करने का जाड़ू पोछा करने का सबसभाई करने का ऐसा ही काम ना कि किसी बढ़िया पोस्ट पे आपको नौकरी मिल जाए ऐसा होता है बढ़िया पोस्ट पे नौकरी मिली है कि नहीं स खुदी किसान के बेटे हैं हम एम्टे किये हुए हैं आयाइटी धनबात से और हमको आज तक हमारे पेपर कोई लोग देखे भी नहीं और इस तरह से गाव में कई लोग आईटी आई किये हुए एप्रेंटिस किये हुए खाली घूम रहे हैं और यह प्लांट कभी लोकल आप केवल सिख्षी बना रहे हैं तो नोकरी कौन देगा हम देंगे अरे कमपणी तो हम सिक्षड दे रहे हैं लेकिन नोकरी नहीं नहीं दे रहे हैं तो यह इस्थिति हैं लेकिन कोई भी कमपनी लगती है जब किसी की भी जमीन चीनी जाती है तो उसमें काफी बड़े-ब लेकिन कंपनी लगने के बाद क्या वादे सही हुए की नहीं को बता दे कि यह जो पीछे आपको थर्मल पावर दिख रहा है यह भारत का दूसरा सबसे बड़ा थर्मल पावर है जो बारास वेकड लगभग बारास वेकड के छेत्रों में फैला हुआ है यह ऑर शयट्र अवी उलिए गने के लिए तीन सो एकड की आसपास की जमीन अभी आगे लेंगे जो हरा भारा जंगल लाएंगे और क्या तो क्या लागाएंगे बोल रहे हैं पर ऐसा इसका बिल्कुल Election नहीं अभी इसके अंदर थर्मल पावर के अंदर पेड़ है की नहीं है पहले वाले पेड़ नहीं रहा गया है सब का बार दीए ये लोग अभी दोपहर का समय है साहब फोड़ा इधर दिखा दीजिए गया आप थोड़ा सा पास में आईएगा दोपहर का समय है और पूरा का पूरा एरिया धुंधला हो गया है पूरा का पूरा एरिया जो है आप देखाईए उस साइड दिखाईए पूरा का पूरा एरिया परन होई है अब देख सकते हैं की आप क्या सुच्छते हैं वेक्षर थर्मल Посक्छ के बारे में क्या सोचते हैं कुमेंट सक्ष्न में क्मेंट करकी जरूर बताइए 종